गुड मॉर्निंग, नमस्कार बनारस। कैसे हैं आप सब? बढ़िया ना? और अगर नहीं भी हैं तो अब हो जाएंगे। अरे भाई, आ गया है आप सबका favourite morning show Good Morning Banaras और आप सबके साथ हूँ मैं यानी कि Shikha. आज है पाँच मई, दिन है शुक्रवार। टाइम हो चला है सात बजकर एक मिनट। अच्छा, जब आप कुछ नया करने का सोचते हैं तो दिमाग में पहली बात क्या आती है? सब क्या कहेंगे, यही ना? सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। हम में से ज़्यादातर लोग कोई भी काम करने से पहले कई बार यही सोचते हैं कि अगर ये काम करेंगे तो लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे या क्या कहेंगे, और इसीलिए वे कोई डिसीज़न नहीं ले पाते, बस सोचते ही रह जाते हैं और टाइम बस यूं ही सोचते हुए निकलता जाता है। तो बनारस, ज़्यादा मत सोचिए, जो आपके दिल को अच्छा लगे बस शुरू कर डालिए, क्योंकि दुनिया में शायद ही कोई ऐसा काम हो जो सभी को एक साथ पसंद आए। कुछ प्रोस एंड कॉन्स तो हर काम में होते हैं। ज़रूरी ये है कि उस काम को हर बाधा को पार करते हुए कैसे अच्छे से अच्छा बनाया जाए। इसमें समय तो लग सकता है, लेकिन अगर सच्चे मन से और मेहनत से लग जाए ना तो ज़रूर एक दिन हम सफल होंगे। पर हाँ, तुम ये नहीं कर पाओगे, तुमसे कैसे होगा, अरे अब तो समय निकल गया। ऐसी निगेटिव बातों पर ध्यान बिल्कुल भी ना दीजिए। कोई भी काम जो आपको खुशी दे उसे करने का कोई सही या गलत समय नहीं होता और ना ही सीखने की कोई उम्र होती है। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स हैं जब लोगों ने एक आइडियल समय और उम्र के पैमाने से ऊपर उठकर अपनी नई शुरुआत की और सफल भी हुए। तो आप क्या सोच रहे हैं? निकालिए अपनी साइकिल जो पता नहीं कब से कोने में पड़ी हुई है। धूल वूल साफ कीजिए उसकी और निकल पड़िए एक सैर को। रुकिए ज़रा, ये शो तो ख़त्म होने दीजिए, तब चले जाइएगा। <laughs> मिलती हूँ आपसे इस सॉन्ग के बाद। Welcome back Banaras. Banaras आज है वैशाख शुक्ल की पूर्णिमा तिथि। इस तिथि को बुद्ध पूर्णिमा या पीपल पूर्णिमा भी कहा जाता है। आइए जानते हैं इस दिन का विशेष महत्व और इससे जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें। वैशाख पूर्णिमा भगवान बुद्ध के जीवन की तीन अहम बातें, बुद्ध का जन्म, बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति और बुद्ध का निर्वाण, तीनों के कारण विशेष तिथि मानी जाती है। गौतम बुद्ध ने चार सूत्र दिए, उन्हें चार आर्य सत्य के नाम से भी जाना जाता है। ये आर्य सत्य हैं: दुख दुख है, अर्थात संसार में दुख है। दुख समुदय यानी दुख का कारण भी है। दुख निरोध अर्थात उस कारण का निवारण भी है। दुख निरोध मार्ग अर्थात निवारण के लिए तरीका भी है। भगवान गौतम बुद्ध का जन्म वैशाख मास की पूर्णिमा को हुआ था।
महात्मा बुद्ध को भगवान विष्णु का नौवां अवतार भी माना जाता है। भगवान बुद्ध का जन्म पाँच से चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। नेपाल के लुम्बिनी नामक स्थान को बुद्ध का जन्म स्थान माना जाता है। बुद्ध पूर्णिमा के दिन ही गौतम बुद्ध को बोध गया में ज्ञान प्राप्ति हुई थी और इसी दिन भगवान बुद्ध ने कुशीनगर नामक स्थान में महाप्रयाण किया। इसीलिए इस तिथि का बौद्ध धर्म में विशेष महत्व है और ये बहुत धूमधाम से मनाया भी जाता है। बुद्ध पूर्णिमा के दिन बोध गया में दुनिया भर से बौद्ध धर्म मानने वाले आते हैं। बोधि वृक्ष, जो कि एक पीपल का वृक्ष है, उसकी पूजा होती है। मान्यता है कि इसी वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सनातन धर्म में वैशाख माह को नारायण की भक्ति के लिए भी उत्तम मास माना गया है। इसके चलते हजारों श्रद्धालु पवित्र तीर्थ स्थानों पर स्नान दान कर पुण्य अर्जित करते हैं। अपना बनारस भी इनमें से एक है। स्कंद पुराण के अनुसार वैशाख पूर्णिमा का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि वैशाख मास को ब्रह्मा जी ने सब मासों में उत्तम सिद्ध किया है। इसीलिए ये मास भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। वैशाख के शुक्ल पक्ष त्रयोदशी से लेकर पूर्णिमा तक की तिथियां पुष्करणी कही गई हैं। इनमें स्नान दान पुण्य करने से पूरे माह स्नान का फल मिल जाता है। अभी कुछ समय पहले पुष्करालू मेला हमारे बनारस में भी इन्हीं तिथियों को संपन्न हुआ था। पूर्व काल में वैशाख मास की एकादशी तिथि को अमृत प्रकट हुआ था। द्वादशी को भगवान विष्णु ने उसकी रक्षा की। त्रयोदशी को श्री हरि ने देवताओं को अमृत पान कराया और चतुर्दशी को दैत्यों का संहार किया और वैशाख की पूर्णिमा के दिन ही समस्त देवताओं को उनका साम्राज्य प्राप्त हो गया। इस प्रकार सभी देवताएं प्रसन्न होकर इन तिथियों को वर दिया कि वैशाख मास की ये सारी शुभ तिथियां मनुष्य के सारे पापों का नाश करने वाली और समस्त सुख प्रदान करने वाली होंगी। तो बनारस, आप भी ये पुण्य कमाने का अवसर गंवाइएगा नहीं। आज की स्थिति को जितना भी हो सके पुण्य कमा लीजिए। अपने सारनाथ में भी बुद्ध पूर्णिमा पर भव्य उत्सव मनाया जाता है। उन्नीस सौ अट्ठानबे में पहली बार यहाँ बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर महोत्सव का आयोजन किया गया था। इसके बाद से लगातार हर साल इस तिथि को ये महोत्सव मनाया जाता है। बनारस बुद्ध पूर्णिमा के बारे में आज हमने बहुत बातें की है ना, तो थोड़ा सा रुकते हैं और सुन लेते हैं एक और प्यारा सा ट्रैक। इस प्यारे से सॉन्ग के बाद बनारस आइए चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में और जानते हैं शहर बनारस का हाल चाल।
यूपी निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान में गुरुवार को Varanasi मंडल में कड़ी सुरक्षा के बीच मतदान हुआ। नगरीय निकाय के लिए गुरुवार को Varanasi, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली में मतदान हुआ। Varanasi नगर निगम में चालीस दशमलव चार दो फीसदी मतदान हुआ, जबकि Varanasi के नगर पंचायत गंगापुर में अठहत्तर दशमलव पाँच चार फीसदी वोट पड़े। जौनपुर में कुल पचपन दशमलव पाँच छः फीसदी वोट पड़े। गाजीपुर में पचपन दशमलव जीरो पाँच फीसदी वोट पड़े। चंदौली में कुछ चौंसठ दशमलव नौ छः प्रतिशत मतदान हुआ। अब गंगा में चलेंगी वाटर टैक्सी। दस फैसिलिटी बोट पहुंची Varanasi. काशी विश्वनाथ धाम जाने में होगी आसानी। गंगा में वाटर टैक्सी को बढ़ावा देने के लिए गुजरात के भावनगर से 10 फैसिलिटी बोट काशी पहुंच गई। इसका प्रयोग वाटर टैक्सी, जल एम्बुलेंस और जल शव वाहिनी के रूप में होगा। इसे काशीवासियों और टूरिस्ट की सुविधा के लिए प्रयोग किया जाएगा। Varanasi को 30 माह में गंजारी के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की सौगात मिल जाएगी। 25 एकड़ में 400 करोड़ की लागत से तैयार होने वाले स्टेडियम में एक साथ तीस हजार दर्शक बैठकर क्रिकेट का लुत्फ उठा सकेंगे। स्टेडियम में इंडोर स्पोर्ट्स की भी सुविधा होगी। उत्तर प्रदेश क्रिकेट संघ ने गंजारी स्टेडियम के निर्माण के लिए एजेंसियों से प्रस्ताव मांगे हैं। इनमें राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय मैचों के अलावा बैडमिंटन, टेबल टेनिस, तैराकी, आत्मरक्षा के सभी खेलों की भी सुविधाएं मिलेंगी। स्टेडियम में आउटडोर स्पोर्ट्स मैदान, क्रिकेट प्रैक्टिस मैदान, क्लब हाउस भी होगा। क्या बात है banaras, जल्दी हमारा शहर भी अंतर्राष्ट्रीय मैचों का साक्षी बनेगा। बुद्ध पूर्णिमा पर आज महात्मा बुद्ध की छब्बीस सौ सड़सठवीं जयंती मनाई जाएगी। इस अवसर पर बौद्ध भिक्षु और उपासक मूलगंध कुटी बौद्ध मंदिर में महात्मा बुद्ध के अस्थि अवशेष के दर्शन करेंगे। इस अवसर पर बौद्ध भिक्षु धमेक स्तूप के समक्ष विश्व शांति के लिए प्रार्थना करेंगे। भिक्षु सुमितानंद के नेतृत्व में धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का पाठ किया जाएगा। साथ ही मूलगंध कुटी विहार स्थित बौद्ध मंदिर परिसर को छब्बीस सौ सड़सठ दीपों से प्रज्वलित भी किया जाएगा। बुद्ध विहार कार्यालय के सामने सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक भोजन दान किया जाएगा। इसमें सारनाथ आने वाले पर्यटक और आगंतुक भोजन करेंगे। ये था शहर banaras का हालचाल। आइए चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में और जानते हैं इतिहास में आज की तारीख क्यों है खास। पाँच मई को इतिहास की नज़र से देखें तो चौदह सौ उन्यासी में सिखों के तीसरे गुरु अमरदास जी का जन्म हुआ था आज के दिन। 1818 में महान विचारक, इतिहासकार और जाने माने जर्मन अर्थशास्त्री कार्ल मार्क्स का जन्म हुआ था। 1916 में भारत के पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह का जन्म हुआ था। 1821 में चर्च के वर्चस्व को ढहाने और यूरोप को विज्ञान और बहुसंस्कृति की ओर मोड़ने वाले नेपोलियन का निधन हुआ था आज के दिन। 1961 में अमेरिका के पहले अंतरिक्ष यात्री कमांडर एलन शेपर्ड अपने अंतरिक्ष यान से अटलांटिक महासागर में उतरे। उन्हें एक हेलीकॉप्टर ने पानी से बाहर निकाला था।
उन्नीस सौ चौरासी में फू दोरजी ऑक्सीजन के बिना माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाले पहले भारतीय बने। 1988 में महान क्रांतिकारी त्रिलोकीनाथ चक्रवर्ती का जन्म हुआ था आज के दिन। 2005 में ब्रिटेन में लेबर पार्टी के नेता टोनी ब्लेयर ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद का भार संभाला था। 2006 में संगीत के जादूगर कहे जाने वाले संगीत निर्देशक नौशाद अली ने दुनिया को अलविदा कहा। 2010 में आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से इसरो द्वारा विकसित नई पीढ़ी के उच्च क्षमता वाले साउंडिंग रॉकेट को परीक्षण उड़ान पर भेजा गया। इसे देसी रॉकेटों में अब तक का सबसे भारी रॉकेट बताया गया। 2017 में इसरो ने दक्षिण एशिया उपग्रह को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया था आज के ही दिन। तो बनारस, ये थी इतिहास में आज की तारीख को घटी हुई कुछ खास घटनाएं। भगवान बुद्ध के उपदेशों में बूंद से बूंद पानी का घड़ा भरता है और इसी तरह बुद्धिमान व्यक्ति थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करके खुद को अच्छाई से भर देता है। जो कुछ भी तुम्हारा नहीं है उसे जाने दो, ऐसा करके तुम्हें लंबी खुशी और लाभ ही प्राप्त होगा। क्रोध को पाले रखना गर्म कोयले को किसी अन्य पर फेंकने की नीयत से पकड़े रहने के समान है। इसमें आप ही जलते हैं। आपके पास जो कुछ भी है उसे बढ़ा चढ़ाकर मत बताइए और ना ही दूसरों से ईर्ष्या कीजिए। जो दूसरों से ईर्ष्या करता है उसे मन की शांति कभी नहीं मिलती। घृणा घृणा करने से कम नहीं होती, बल्कि प्रेम से घटती है। यही शाश्वत नियम है। भगवान बुद्ध के इन उपदेशों को अगर हम आत्मसात करें तो सारी दुनिया ही प्रेममय हो जाएगी। किसी का किसी से कोई भी बैर ही ना रहेगा, है ना? बनारस, अब इसी के साथ मुझे यानी Shikha को दें इजाज़त। तब तक के लिए आप सबको Shikha का नमस्कार।
Good Morning Banaras.